श्रद्धेय स्वामी जी, भाई जी, यहाँ पर उपस्थित सभी विद्वतजन, साथियों और सहयोगियों, ऐसा मुझे लगता है कि शिक्षा पर कुछ चर्चा हुई है। वैदिक जी ने जो बातें कही होंगी वो मैं जानता हूँ क्या कहा होगा, लेकिन सिन्हा जी की बात से मेरे मन में एक वाक्य आया और वो ये है, उन्होंने एटम, मॉलिक्यूल, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन का नाम लिया। जो वाक्य मेरे मन में आया वो ये है, जो जितना छोटा होता गया उतना ही सक्षम और शक्तिशाली होता गया, और कुछ नहीं। दूसरा, गति के पीछे दौड़ना और ये न समझना कि गति ही प्रगति की द्योतक नहीं है। हमने गति के बहुत पीछा किया है, हर जगह प्राप्त कर ली है और उससे प्रगति से जोड़ लिया है, ये सही नहीं है। डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी ने यही किया था जो हम करना चाहते हैं। नई शिक्षा नीति के लिए उन्होंने एक कमीशन की अध्यक्षता की थी। उसका शीर्षक था रिपोर्ट का, एजुकेशन फॉर नेशनल डेवलपमेंट। 25 साल बाद जब डॉक्टर कोठारी से पूर्व फिर पूछा गया, बहुत बड़े फिजिसिस्ट थे, लगातार आध्यात्मिकता में बढ़ते रहे, उन्होंने छोटी-छोटी पुस्तकें लिखी, एटम एंड स्पिरिचुअलिटी। हम लोगों को उनसे मिलने का सौभाग्य हुआ। 25-24 साल बाद किसी ने पूछा, सर आप अगर फिर से अध्यक्ष हो जाएं किसी कमीशन के जिसको नीति बनानी हो, तो आप क्या परिवर्तन करेंगे? उन्होंने कहा, हाँ मैंने सोचा है इस पर, मैं परिवर्तन करूंगा। मैं गलती कर गया। उस समय दुनिया में जो देश हमारे ऊपर शासन करते थे वो कुछ शब्द बेच रहे थे, ग्रोथ, प्रोग्रेस, डेवलपमेंट। हम भी उसी प्रवाह में बह गए और हमने कहा एजुकेशन फॉर नेशनल डेवलपमेंट। आज अगर मैं अध्यक्ष हो जाऊं तो मैं कहूंगा education for character building, man making. मैं बहुत, मैं मेरा भाखड़ा नंगल, भिलाई, बोकारो 10 साल पीछे चला जाता, मुझे कोई चिंता नहीं है। मेरे पास ऐसे लोग होते जो ईमानदार होते, देश के प्रति प्रतिबद्ध होते, जो देश की संस्कृति को जानते, देश की विरासत को जानते।